अलो और विल्कम फ्रेंट्स अगर आपको solver option नहीं दिखाई पड़ा रहा है Microsoft Excel में जैसा की मेरे साथ है यहाँ पर देखेंगे तो data tab में आपको solver option दिखाई पड़ता है लेकिन यहाँ पर कहीं भी solver option आपको न दिखाई पड़ रहा हो मैं आपको बताता हूँ तरीका solver दिखाई कैसे पड़ेगा यहाँ पर आप file में चले जाएए और फिर आजाएए कहां option पर आजाएए जैसे ही आप option पर आते हैं तो यह window फूलती है ठीक है यहाँ पर advance में यह दिखाई पड़ेगा यहाँ से जैसे ही go पर जाते हैं तो यहाँ पर solver option पर tick कर देना है आपको tick करके ok कर देना है अब यह ok जब कर देंगे यह न तो यह आगया हम data type पर वापीस तो अब यहाँ पर आपको solver option मिल जाता है इस तरीके से आप solver को activate कर सकते हैं करना बड़ा असान है और activate कर लेंगे तो अगले वीडियो में आपको यह बताओंगा कि इसका use कैसे करना है ठीक है तो जो भी students जिनको Microsoft Excel में solver सीखना है तो अगले वीडियो में मैं इसको पूरा clear कर दूँगा thank you for watching this video